Hello friends, good morning और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने DainikStudyPoint YouTube channel में। और देखिए आज एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना Haryana Gk के प्रश्न है। और देखिए हरियाणा के Most Selected Question रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप हरियाणा के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हरियाणा के Most Selected Question इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इसमें ना ऐसे क्वेश्चन हैं जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। तो देखिए वीडियो को लास्ट क्वेश्चन तक देखना और इसे लाइक करना और शेयर भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में भी आपके लिए टेस्ट रहेगा, तो आप अपना टेस्ट लगाना और देखना कि आप इनमें से कितने सही कर सकते हैं। और देखिए अगर आपने थोड़ी सी भी तैयारी की होगी तो आप इन सभी प्रश्नों को सही करके दिखाएंगे। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, हिंदी का प्रथम साहित्यकार किसे माना जाता है? तो देखिए हिंदी का प्रथम साहित्यकार ये माना जाता है चौरंगी नाथ को। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का प्रथम आधिकारिक संगीतकार किसे माना जाता है? तो देखिए हरियाणा का प्रथम आधिकारिक संगीतकार ये माना जाता है दीपचंद बैमन को और इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए दीपचंद बैमन है, इनका संबंध है सोनीपत डिस्ट्रिक्ट से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए इसको ना हरियाणा का शेक्सपियर और हरियाणा का कालिदास ये भी कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, जैन काव्यधारा में आदिकाल के किस कवि का महत्वपूर्ण स्थान रहा है? तो देखिए जैन काव्यधारा में आदिकाल के किस कवि का महत्वपूर्ण स्थान रहा? तो ये रहा है पुष्पदंत का। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए इसकी जो रचना है, एक है जसहर जसहर चर्याऊ और एक है कोश ग्रंथ, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसकी दो रचनाएं हैं। अगला क्वेश्चन है, झज्जर के नवाब के रूप में किसे जाना जाता है? तो देखिए झज्जर के नवाब के रूप में जाना जाता है, ये जाना जाता है अब्दुल रहमान खां को। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, रानिया रियासत के शासक कौन थे? तो देखिए रानिया रियासत है, इसके शासक कौन थे ये देखना है। तो ये शासक थे नूर समंद खां। इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए जो रानिया है ये है सिरसा में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में झांसी से हरियाणा के किस कर्मचारी ने अंग्रेजी शासन के विरुद्ध विद्रोह किया?
तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में झांसी से हरियाणा के किस कर्मचारी ने अंग्रेजी शासन के विरुद्ध विद्रोह किया? ये किया है लाला हुकमचंद जैन ने। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, पंडित नेकीराम शर्मा का संबंध किस जिले से है? तो देखिए पंडित नेकीराम शर्मा है, इसका संबंध किस जिले से है? तो ये है रोहतक से। इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए रोहतक में भी ना कैलंगा है, वहाँ से इनका संबंध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए इसका जन्म हुआ, ये हुआ चार सितंबर उन्नीस सौ नहीं सॉरी अठारह सौ सत्तावन को, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए इन्होंने ना एक पत्रिका का प्रकाशन किया था, उस पत्रिका का नाम है संदेश पत्रिका, और इसका प्रकाशन किया ये किया भिवानी से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए इस पत्रिका को ना ऐसे याद रख सकते हैं, संदेश कैसा होना चाहिए, तो संदेश नेकी का संदेश होना चाहिए। इस तरीके से इस पत्रिका को याद रख सकते हैं, नेकी का संदेश। अगला क्वेश्चन है, हरियाणवी भाषा में अमृतवाणी की रचना किसने की? तो देखिए हरियाणवी भाषा में अमृतवाणी की रचना, ये रचना की है संत गरीबदास ने। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए जो संत गरीबदास जी हैं इनका संबंध है ये है झज्जर डिस्ट्रिक्ट से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और झज्जर में ना छुड़ानी है, वहाँ से इनका संबंध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए इनका जन्म हुआ ये हुआ सत्रह सौ सत्रह में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से ऐसे कौन से साहित्यकार हैं जो गरीबदास के पुत्र हैं? तो देखिए इसमें देखना है कि कौन से ऐसे साहित्यकार हैं जो गरीबदास के पुत्र हैं, तो वे हैं जैतराम। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, मेवाती क्षेत्र के प्रमुख साहित्यकार जिसकी प्रमुख रचना महाभारत है, ये कौन है? तो देखिए मेवाती क्षेत्र के प्रमुख साहित्यकार हैं और उसकी रचना है महाभारत, तो ये है सादुल्ला। इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, देखिए आपको ध्यान रखना है सादुल्ला है ये मेवाती क्षेत्र के साहित्यकार हैं और इनकी रचना का नाम महाभारत है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने वाले व्यक्ति कौन है? तो देखिए इसमें देखना है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लेने वाले व्यक्ति, वे व्यक्ति हैं बनारसी दास। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, रेवाड़ी में नवयुवक सभा की स्थापना किसने की? तो देखिए रेवाड़ी में नवयुवक सभा की स्थापना ये की है बनारसी दास ने। इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, चौधरी देवीलाल का संबंध किस जिले से है?
तो देखिए चौधरी देवीलाल है, इसका संबंध किस जिले से है? तो ये है सिरसा से। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए सिरसा में ना चौटाला गांव है, वहां से इनका संबंध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए ये ना दो बार हरियाणा के सीएम रह चुके हैं और एक बार ये भारत के उप प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसको ना ताऊ के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सर छोटू राम का जन्म कब हुआ? तो देखिए सर छोटू राम है, इनका जन्म कब हुआ? ये हुआ 24 नवंबर 1881 को। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए इसका जन्म हुआ, ये हुआ गढ़ी सापला में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए गढ़ी सापला ये ना रोहतक डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए इनकी मृत्यु हुई, ये हुई 9 जनवरी 1945 को, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। और 9 जनवरी 1945 को ना ये लाहौर में इनकी मृत्यु हुई है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, धमताना साहिब प्रमुख तीर्थ स्थल सिखों के किस गुरु से संबंधित है? तो देखिए धमताना साहिब प्रमुख तीर्थ स्थल है, ये सिखों के किस गुरु से संबंधित है ये देखना है। तो ये है गुरु तेग बहादुर से संबंधित, इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए गुरु तेग बहादुर ये ना सिखों के नौवें गुरु थे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, विश्व कुश्ती प्रतिस्पर्धा में दो पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन है? तो देखिए विश्व कुश्ती प्रतिस्पर्धा में दो पदक जीतने वाले खिलाड़ी वे है बजरंग पूनिया, इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए इसका संबंध है ये है झज्जर डिस्ट्रिक्ट से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये झज्जर में ना खूडन एक गांव है, वहां से इनका संबंध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए जो नीरज चोपड़ा है इसका संबंध है पानीपत डिस्ट्रिक्ट से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, किसका मकबरा जो दक्षिण एशिया में प्रथम महिला स्मारक है? तो देखिए इसमें देखना है किसका मकबरा है जो दक्षिण एशिया में प्रथम महिला स्मारक है, तो वह मकबरा है रजिया सुल्तान का, इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए वह जो मकबरा है वह है कैथल डिस्ट्रिक्ट में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और देखिए जो रजिया सुल्तान है इन्होंने ना 1236 से और 1240 तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया है और 1240 में ना इनकी मृत्यु कर दी गई थी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सोनसर जंगल किस जिले में है? तो देखिए सोनसर जंगल है, ये जंगल है कैथल में, इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला दूसरा जिला कौन सा है?
तो देखिए इसमें देखना है सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला दूसरा जिला कौन सा है? तो वह जिला है यमुनानगर। इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और अगर पहले नंबर पर देखा जाए तो वह आएगा पंचकुला, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जिले में पर्यावरण अदालत है? तो देखिए इसमें देखना है कि कौन सा जिला है जहां पर पर्यावरण अदालत है, तो वह जिला है फरीदाबाद। इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, और देखिए दूसरा जिला एक और है जहां पर पर्यावरण अदालत है, तो वह है कुरुक्षेत्र, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। देखिए कुरुक्षेत्र और फरीदाबाद दो ऐसे जिले हैं जहां पर पर्यावरण अदालत है, तो ये आपको ध्यान रखना है। देखिए इसमें कहीं कहीं पर ना हिसार भी दिखाया गया है, लेकिन हिसार नहीं आएगा क्योंकि हिसार में नहीं है, ये कुरुक्षेत्र और ही फरीदाबाद में है। अगला क्वेश्चन है, सुल्तानपुर पक्षी विहार का पुराना नाम क्या है? तो देखिए सुल्तानपुर पक्षी विहार है, इसका पुराना नाम है सलीम अली पक्षी विहार। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए इसका जो श्रेय है जाता है, खोज करने का श्रेय ये जाता है पीटर जैक्सन को, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और सुल्तानपुर पक्षी विहार ये ना गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और गुरुग्राम में ना सुल्तानपुर एक गांव है, वहाँ पर ये पक्षी विहार है। और देखिए जो कलेसर वन्य जीव अभ्यारण्य है ये यमुनानगर में है। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक नलकूपों से सिंचाई किस जिले में होती है? तो देखिए ये देखना है सर्वाधिक नलकूपों से सिंचाई किस जिले में होती है, तो ये होती है कैथल में। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, पलास के पेड़ किस जिले में पाए जाते हैं? तो देखिए पलास के पेड़ हैं ये किस जिले में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं करनाल में। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, पीपली चिड़ियाघर किस जिले में है? तो देखिए पीपली चिड़ियाघर है ये किस जिले में है ये देखना है। तो पीपली चिड़ियाघर है ये है कुरुक्षेत्र में। इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए इसकी स्थापना हुई ये हुई उन्नीस सौ बयासी में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये ना केवल सत्ताईस एकड़ में फैला हुआ है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, 2014-15 में चावल उत्पादकता के लिए हरियाणा सरकार को कौन सा पुरस्कार मिला है? तो देखिए 2014-15 में चावल उत्पादकता के लिए हरियाणा सरकार को मिला है कृषि कर्णम पुरस्कार, और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सूचना प्रौद्योगिकी पार्क किस जिले में है?
तो देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन ए है गुरुग्राम, बी है पंचकुला, सी है रेवाड़ी, डी है करनाल। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ओके, और देखिए दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से फूड पार्क किस जिले में है? तो देखिए इस ये ऑप्शन है, इन्हीं में से देखना है कि किस जिले में फूड पार्क है। तो ऑप्शन ए है मेवात, बी है कैथल, सी है रेवाड़ी, डी है सिरसा। तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है और इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको एक ही कमेंट में बताने हैं और आपका स्कोर कितना हुआ ये भी टाइप कर देना। तो देखिए फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। Thank you.